सोला क्टुंबर को सिवनी की गलियों में कोवीट की भयाव हता से सुरक्षित रहने की अलख जगाने का अथक प्रयाज संगठन ने किया प्रसासन द्वारा चलाए जा रहे कोरोना के प्रती जन्ज आगरुकता अभियान रोको-टोको कारिक्राम के अंतरगत सिवनी की प्रतिष्ठीत एवँ जिम्मेदार संगठन मातर सक्ति संगठन के कंधों पर यहां जिम्मेदारी दी गई थी कि वे सिवनी नगर के अंजान कोरोना महामारी की भयावाहता से परिचित कराते हुए सतर्क और जागरुक करे मात्र सक्ती संगठन युथ विंग समर्पन युवा संगठन ने बड़े ही समवेदन सिल और दनमयाता से प्रसासन को भरपूर सहयोग देते हुए करत्याविय निष्ठा का परिचय दिया कोविड-19 के लिए जागरुकता अभियान में संगठन के ही युथ विंग के युवावन फैंसी ड्रेस नुकल नातक रैली स्लोगन जैसे अनक कारेक्रमों के माध्यम से जनता को सचेत करने का सफल प्रयास किया इसी कड़ी में संगठन द्वारा विशाल संदे सियात्रा निकाली गई संगठन के सदसे निर्धारित ड्रेस कोट में एकत्रित हुए और दासहरा मैदान पहुच कर कोरोना के प्रती स्वरुप विशाल पोतले का धहन किया सुप्रीम पाउर ने इसके लिए वीमल चौबय के साथ देवेंद्र ठाकोर की रिपोर्ट सभी में मात्रिशक्ति संगठन ने अपने युवाओं के साथ बढ़ घर कर छुस्ता लिया है प्रशासन द्वारा निर्देशित सभी स्थानों के साथ हम लोगों ने अपने अलग-अलग तरीकों से लोगों को समझाईश दी लोगों तक इस समझाईश पहुच नहीं पहा रही है वहाँ भी मात्रिशक्ति ने अपने समर्पन के साथ जाकर लोगों को समझाईश दी अपने देश से अपने पिश्व से कोरोना की विदाई के लिए प्रतिकात्मक एक समापन किया है जिसमें हमारे युवाओं ने पूरे शहर में कोरोना को लेकर एक अच्छा प्रदर्शन किया एक जहांकी प्रस्तुत की लोगों को अवेर किया और उसके बाद हमने दशहरे मैदान में आकर अपने सपाई कर्मी, पुलिस कर्मी और डॉक्टर्स के साथ में कोरोना का दहन किया है जिसे प्रशासन ने भी बहुत सराहा है और मैं आज आमजन से देशवासियों से अपील करती हूँ कि ये कोरोना की बिदाई एक प्रती कात्मर्ग बिदाई है अभी भी हमें सावधान और सरक्षित रहना है कल से नवरात्र प्रावरम्ब होने जा रही है आप सभी देशवासियों को नवरात की हरदिक शुब कामना है इस तवहार को खुशियों से मनाने के लिए हमें प्रशासनिक सरकारी गाईडलाइन्स का पालन करना है ताकि हम इस तेवहार को खुशी से अच्छे से मना सकें जैहिन जैल करोना जैसी वेश्वी के महावारी के चलते मात्रशक्ति संगठन यूत्विंग समर्पड़ी वे संगठन दारा निरंतर लोगों की मदद की गई है हर तरीके से अपने-प्रायासों से लोगों की मदद की गई है और रोको-टोप अभियान के तहट जिला प्रसेशन रोको-ट तरीके से लोगों को जागरुख करने के लिए लोग नियमित मास्क पहने और जैसे की सवाशन द्वारा निर्देशीत था कि वेपारी वहाई उसे मिलें और उन्हें समझाएं कि जिन गरहाकों ने मास्क पहना हो उन्हें ही सामगरी दें तो हमने निरंतर अपने तरीके से प्रशाशन को और अपील भी किया आम् exposn नमाना से पर इसी तारेतम में हमने आज संगठन द्वारा रोकोटोप अभियान का समापन किया है जिसमें हमने कवाउना करण बना और कव्वारूना की जहांकि फुराइश में निकाली नगर में निकाली और एक संदेज दिया और आज हमने ये प्रता देहन किया है उर्दु स्कुल बश्टन ग्राउंड में ताकि लोगों में समझाईश हो और संगठनदारे नेजंतर लोगों को समझाईश दी गई है कि इस बेश्विक जो महामारी है इसे हल्के में नहले यह प्रंभीर बिमारी है और नीमत मास्क का उप्योग करें और इस से बचने का प्रायस करें जय है